Hello viewers, this is Priya. Today we will start class 9 Geography chapter 1 India size and location.
एक बार मेरी क्लास में चिकली बोलती है, मैम ये जो पिकली है ना, ये डोरेमोन की तरह उड़ती रहती है, इसके पास लगता है डोरेमोन का गैजेट आ गया है। वैसे मैम मुझे ये पता नहीं चलता कि जो डोरेमोन है ना, इसको location का कैसे पता चलता है। फिर मैंने बताया कि बेटा आज के चैप्टर में हम यही तो पढ़ने वाले हैं, Size and location. इस चैप्टर को पढ़ने के बाद तुम्हारे सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। हम अगर वर्ल्ड मैप में देखें तो वर्ल्ड मैप को टू पार्ट में डिवाइड किया गया है। ये आप लाइन भी देख सकते हैं यहाँ पर। तो इस लाइन को बोला जाता है इक्वेटर, जो टू पार्ट में डिवाइड करता है वर्ल्ड को। तो जो ऊपर वाला पार्ट है वो है नॉर्थ पार्ट और नीचे वाला साउथ। तो ऊपर वाले पार्ट को बोला जाता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और नीचे वाले पार्ट को बोला जाता है सदर्न हेमिस्फीयर। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो India है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। अगर हमें किसी की location पता करनी है तो उसके लिए हमें पता होना चाहिए उसका लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड। लैटिट्यूड बोले तो जो आपको यहाँ पे स्ट्रेट लाइन दिखाई दे रही है ना, लेटी हुई जो लाइन है हॉरिजॉन्टल शेप में, तो इसे बोला जाता है लैटिट्यूड। और अगर जो लाइन स्ट्रेट खड़ी हुई होती है, वर्टिकल शेप में होती है, तो उन्हें बोला जाता है लॉन्गिट्यूड।
ये कोई ऐड नहीं है, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। एजुकेशन को इजी और अफोर्डेबल बनाने के लिए हमने एक इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है। आपके लिए हमने रेडी करा है स्पेशल कंटेंट जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। इसमें आपको मिलेंगे चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर, हर चैप्टर के Notes, साथ में कंबाइंड टेस्ट पेपर्स और प्रायोरिटी डाउट क्लियरिंग। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ 299 के मेंबरशिप प्राइस में। Subscribe के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके आपको ये मेंबरशिप परचेज करनी है। ये प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है। अरे वाह भैया, इतने कम प्राइस में इतनी सारी चीजें, मैं तो अभी मेंबर बन जाता हूँ।
मोस्टली पीपल को डायरेक्शन समझने में प्रॉब्लम होती है, जैसे कि बोलते हैं ना कि लैटिट्यूड 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ है, 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ है, तो ये नॉर्थ ईस्ट वेस्ट कैसे प्लॉट किया हुआ है पूरे वर्ल्ड में, ये समझ नहीं आता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पूरा हमारे पास वर्ल्ड मैप दिया है। इसको मैंने पहले वर्टिकली डिवाइड किया। अब मैंने इसको हॉरिजॉन्टली भी डिवाइड कर दिया और यहाँ पे मैंने ज़ीरो डिग्री और ज़ीरो डिग्री लिख दिया दोनों साइड। अब जो भी जो भी पार्ट हमारा ईस्ट साइड में है उसको मैं ईस्ट साइड में डिवाइड कर दूंगी, वेस्ट वाले को वेस्ट साइड में डिवाइड कर दूंगी, नॉर्थ और साउथ को भी ऐसे डिवाइड कर दूंगी। अब यहाँ पे मैं ज़ीरो से स्टार्ट करूँगी, zero one two three four five ऐसे करते करते, जैसे यहाँ पे लिखा भी हुआ है zero degree, thirty degree east, sixty degree, ninety degree, one twenty, one fifty, one eighty degree east. ऐसे ही अगर हम वेस्ट साइड में जाएंगे तो वहाँ पे भी ऐसे ही लिखा हुआ है, thirty degree west, sixty degree west, ninety, one twenty, one fifty और वन एट्टी डिग्री वेस्ट। अगर हम मैं अगर हम साउथ में देखें तो साउथ में ही ऐसे ही डिवाइड किया हुआ है, zero degree, fifteen degree, thirty, forty five, sixty, seventy five, ऐसे ही हमारा नॉर्थ में भी डिवाइड किया हुआ है। और ये जो लाइन दिखाई दे रही है ना, हॉरिजॉन्टल लाइन, जो मैंने जिस पे ज़ीरो डिग्री लिखा हुआ है, ये इक्वेटर है जो कि टू पार्ट्स में डिवाइड करता है वर्ल्ड को। इमेजिन करो कि अगर डोरेमोन सदर्न हेमिस्फीयर में खड़ा है और तुम्हें उसकी location देखनी है तो सबसे पहले देखोगे लैटिट्यूड। तो लैटिट्यूड है ये हमारा 45 डिग्री साउथ, और अगर हम लॉन्गिट्यूड में देखेंगे तो ये आ रहा है 90 डिग्री ईस्ट। तो हम ये बोल सकते हैं कि डोरेमोन की पोजीशन है 45 डिग्री साउथ और 90 डिग्री ईस्ट, और फिर वहां से उसको पकड़ लिया जाएगा एग्जैक्ट location पे। ऐसे ही तो ट्रेस करते हैं लोगों को। अब बात करते हैं India की। India का जो लैटिट्यूड है वो है 8 degree fourth minute north and 37 degree six minute north, और लॉन्गिट्यूड देखा जाए तो 68 degree 7 minute east and 97 degree 25 minute east. एक लाइन है 23 डिग्री 30 मिनट्स नॉर्थ पर जिसका नाम है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ये वो वाला कैंसर नहीं है, ये तो India को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। अगर हम India के ईस्ट वाले पार्ट में जाएं और वहाँ से साउथ डायरेक्शन में जाने लग जाएं तो हम साउथ ईस्ट डायरेक्शन में जा रहे हैं, और यहाँ पे है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। और अगर हम साउथ में वेस्ट की साइड जाएं तो साउथ वेस्ट वाला एरिया आता है, वहाँ पे हमें दिखता है कि एक आइलैंड है जिसका नाम है लक्षद्वीप। ये आइलैंड अरेबियन सी में है और अंडमान निकोबार है बे ऑफ बंगाल में। दुख की तो बात ये है कि 2004 में India के सदर्न मोस्ट पॉइंट जिसे बोला जाता था इंदिरा पॉइंट, वो सबमर्ज हो गया था सुनामी की वजह से, डूब गया था। अब India का Size देखते हैं। India का टोटल लैंड मास जो है वो है 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर।
और अगर हम पूरे वर्ल्ड के कंपैरिजन में देखें तो ओनली 2.4 परसेंट ही एरिया कवर करता है India. पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा एरिया तो, सबसे ज़्यादा लैंड मास तो रशिया का है, largest country of the world है। सेकंड नंबर पे कनाडा। तो ऐसे करते करते India तो सेवेंथ नंबर पे है। तो हम ये बोल सकते हैं कि India is the seventh largest country of the world. क्या आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि चाइना कौन से नंबर पे है? India की अगर हम लैंड बाउंड्री देखें, लैंड बाउंड्री बोले तो जो भी लैंड से टच हो रही है बाउंड्री, सी वाली इसमें काउंट नहीं करेंगे। तो जो लैंड बाउंड्री है वो है 15,200 किलोमीटर। और अगर हम सी की बात करें, कोस्ट लाइन जो सी से टच होती हुई बाउंड्री है वो है 7,516.6 किलोमीटर। और इसमें अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप भी इंक्लूडेड है। India के नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट वाले एरिया में यंग फोल्ड माउंटेन्स हैं। अगर हम India के सबसे वेस्ट में जाएं, मतलब सबसे कोने में जाएं वेस्ट के, तो हमें दिखेगा गुजरात। और ऐसे ही अगर हम ईस्ट में जाएं, सबसे कोने वाला पॉइंट ईस्ट का, तो वो है अरुणाचल प्रदेश। यहाँ पे अगर हम देखें तो गुजरात और अरुणाचल प्रदेश के बीच में टू आवर्स का डिफरेंस होता है। जैसे कि अगर अरुणाचल प्रदेश में वन ओ क्लॉक हो रहे हैं तो गुजरात में थ्री ओ क्लॉक होंगे। तो पीपल्स तो ऐसे कंफ्यूज ही हो जाएंगे ना कि कहाँ पर क्या टाइम है। तो इस वजह से एक स्टैंडर्ड टाइम रखा गया। जो लाइन 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट से होते हुए जा रही है, उसे बोला गया कि ये है अब हमारा स्टैंडर्ड मेरिडियन, मतलब कि इसी लाइन के अकॉर्डिंग अब टाइम चलेगा। जो भी स्टेट इस लाइन पे है, जैसे कि मिर्जापुर, उत्तर प्रदेश में जो मिर्जापुर है वो इस लाइन पे ही आता है। तो यहाँ पर जो भी टाइम होगा वो ही पूरी कंट्री अप्लाई करेगी। अगर यहाँ पे वन ओ क्लॉक हो रहा है तो अरुणाचल प्रदेश में भी वन ओ क्लॉक ही माना जाएगा, गुजरात में भी वन ओ क्लॉक माना जाएगा। तो हमारा जो India का टाइम है ना, वो स्टैंडर्ड मेरिडियन के अकॉर्डिंग चलता है, इसीलिए इसे बोला जाता है standard meridian of India. Next, India and the world. हमारा India एशिया में है, तो एशिया की सेंट्रल location में है। यहाँ से ईस्ट में भी जा सकते हैं हम और वेस्ट एशिया में भी जा सकते हैं। इतनी प्राइम location है हमारे India की। India यूरोप को वेस्ट साइड से और जो ईस्ट एशिया वाली कंट्रीज हैं उसको भी कनेक्ट करता है, क्योंकि अगर कोई भी यूरोप से ईस्ट एशिया वाली कंट्रीज में जाएगा वो India होते हुए तो जाएगा। India डेक्कन पेनिसुला होने की वजह से भी काफ़ी सारी कंट्री से कनेक्टेड है। पेनिसुला बोले तो कोई भी कंट्री अगर तीनों साइड से, थ्री साइड से वाटर से घिरी हुई है, वाटर ही वाटर है तीनों साइड, तो फिर उसे बोला जाता है पेनिसुला। जैसे कि India में देख सकते हैं, एक साइड वेस्ट वाली साइड अरेबियन सी है, साउथ में हमारा इंडियन ओशन है और ईस्ट में हमारा बे ऑफ बंगाल है। तो तीनों साइड हो गया ना वाटर ही वाटर। तो वेस्टर्न कोस्ट से हम वेस्ट एशिया, अफ्रीका और यूरोप में जा सकते हैं और ईस्टर्न कोस्ट से साउथ ईस्ट और ईस्ट एशिया की कंट्रीज में जा सकते हैं। इंडियाज नेबर्स, अब हम देखेंगे कि India के आसपास जितनी भी कंट्री कनेक्टेड हैं वो कौन-कौन सी हैं। तो जो भी लैंड वाला एरिया है ना India का, वहाँ पे तो Pakistan, Afghanistan north west side में कनेक्टेड है और अगर हम नॉर्थ में जाएं तो चाइना, नेपाल, भूटान और अगर ईस्ट में जाएं तो म्यांमार, बांग्लादेश है। लैंड का तो आपको पता चल गया, लेकिन सी वाली जो कंट्री है, जो सी से कनेक्टेड है India से, वो है श्रीलंका और मालदीव्स। श्रीलंका में आप ये देख रहे हैं नैरो चैनल है, तो यहाँ पे जो ईस्ट वाली साइड है उसे बोला जाता है पाक स्ट्रेट और जो वेस्ट वाली साइड है उसे बोला जाता है गल्फ ऑफ मन्नार। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर हम लक्षद्वीप से साउथ वाली डायरेक्शन में जाएंगे तो हमें मालदीव्स मिल जाएगा। हमारी कंट्री में total 28 states and 8 union territories हैं।
ये थी इस चैप्टर की स्टोरी। अब देखना यह है कि सबसे पहले इस क्वेश्चन का आंसर कौन कमेंट बॉक्स में बताता है मुझे। And please like this video and share with your friends. Thank you.